Good evening students, welcome to study with Neelam. आज हमारा भारतीय अर्थव्यवस्था का पार्ट आठ है। इससे पहले पार्ट सात बन चुके हैं। जो स्टूडेंट पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर वो आठ पार्ट सात पार्ट देख सकते हैं। वो सभी वीडियोस आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। उनमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वही एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर्स। भारत में प्रतिवर्ष आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा जारी किया जाता है? कौन करता है आर्थिक सर्वेक्षण जारी? वित्त मंत्रालय। अभी कौन है हमारे वित्त मंत्री? निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। और राज्य वित्त मंत्री कौन है भाई? ये तो वित्त मंत्री हो गए, राज्य वित्त मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर हैं। अनुराग ठाकुर। एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? देखिए एग्जाम्स में जब लेवल टफ आता है तो टफ आता है, और कभी-कभी ऐसा होता है इजी आता है तो इजी आता है। लेकिन आप एग्जाम में सिलेक्ट कब नहीं होते हैं? जब आपको वो क्वेश्चन नहीं आता जो सबको आता है। तो इसलिए किसी भी क्वेश्चन को छोटा या बड़ा नहीं समझें। ओके, चलिए देखिए, एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो ये हस्ताक्षर होते हैं वित्त सचिव के। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देश में बीमा व्यवसाय के नियमन के लिए किसका गठन किया गया है? ये किया गया है आईआरडीए का। आईआरडीए इरडा का। ये किसका नियमन करती है इरडा? ये करती है बीमा क्षेत्र का नियमन। सेबी किसका करती है? शेयर मार्केट का। शेयर मार्केट का। ओके, चलिए क्लियर है, बढ़ते हैं आगे। भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते किस सूचकांक के आधार पर निर्धारित होते हैं? जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, राज्य सरकार के या केंद्र सरकार के, उनको हर साल महंगाई भत्ता मिलता है। महंगाई बढ़ती है तो वो किसके आधार पर तैयार होते हैं? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। याद रखिएगा सीपीआई, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बजट घाटे से क्या तात्पर्य है? क्या होता है बजट घाटा? राजस्व प्राप्ति एवं राजस्व खर्च का अंतर, राजस्व प्राप्ति के कुल खर्च जिसमें राजस्व, ये रणवीर लिखा गया भाई, राजस्व खर्च शामिल होता है। वित्तीय घाटे में ब्याज भुगतान घटाने पर कुल प्राप्ति हो एवं कुल खर्च में अंतर, कुल प्राप्तियों और कुल खर्च में अंतर। तो बजट घाटे किसे कहते हैं? कुल प्राप्ति और कुल खर्च के बीच का अंतर। ये मैंने आपको कल भी समझाया था। देखिए भाई, बजट घाटा क्या होता है? जैसे सरकार की कुल प्राप्ति, कितना धन प्राप्त हुआ सरकार को, यहाँ मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझा रही हूँ, पाँच सौ रुपये कुल क्या हुआ उसको प्राप्ति हुई है ना, और सरकार ने कुल खर्च कितना कर दिया, आठ सौ रुपये। तो ये पाँच सौ और आठ सौ के बीच का जो अंतर आएगा थ्री हंड्रेड रुपीज, इसे ही क्या कहा जाएगा? बजट घाटा कहा जाएगा। कुल प्राप्ति और कुल खर्च के बीच का अंतर क्या कहलाता है? बजट घाटा, बजट डिफिसिट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मानव विकास सूचकांक के मापक में शामिल होते हैं। देखिए, इन्हें छोटा मत समझिए इस तरीके क्वेश्चन को, ये एमपीपीएससी प्री, व्यापम, एसएससी, रेलवे में ऐसे ही आ जाते हैं, ठीक है, यही तैयारी होती है आपकी, इन्हें अच्छे से पढ़ते जाइए। तो मानव विकास सूचकांक, इसमें भी क्या कौन से पैरामीटर्स होते हैं जिस पर मापा जाता है कि किस देश में मानवों का विकास या डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है, ठीक है। तो ये तीन सेक्टर होते हैं। जीवन प्रत्याशा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग कितनी उम्र तक जी पा रहे हैं, शिक्षा का स्तर, शिक्षा की क्वालिटी कैसी है, प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति की आय कितनी है। तो ये तीन पैरामीटर्स आप याद रखिएगा। मानव विकास सूचकांक तीन आधारों पर ही मापा जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निजी क्षेत्र द्वारा पहला निर्यात प्रोसेसिंग क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया? निर्यात प्रोसेसिंग का मतलब होता है एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, जहाँ से निजी क्षेत्र द्वारा, वैसे सरकार स्थापित करती है कौन सा? स्पेशल इकोनॉमिक जोन, है ना। और निजी क्षेत्र द्वारा क्या स्थापित किया गया? निर्यात प्रोसेसिंग क्षेत्र। तो ये कहाँ स्थापित किया गया? सूरत, गुजरात के सूरत में। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विभिन्न वस्तुओं पर इको मार्क क्या दर्शाता है? जो इको मार्क होता है उसका क्या मतलब होता है, क्या दर्शाता है? कि वह उत्पाद प्राकृतिक उत्पादों का उपयोग किया गया है उस उत्पाद को बनाने में, जल्दी नष्ट होने वाला उत्पाद है, पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल है, पर्यावरण को हानि नहीं पहुंचा सकते। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये होगा पर्यावरण की दृष्टि से जो उत्पाद अनुकूल होते हैं वो जल्दी पर्यावरण में क्या हो जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं, वो पर्यावरण में लंबे समय तक नहीं बने रहते हैं, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल उत्पादों पर ही इको मार्ग चिन्ह लगता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में पहले मानव विकास रिपोर्ट प्रस्तुत करने वाला राज्य कौन सा राज्य था जिसने पहली बार मानव विकास रिपोर्ट लेकर आया था? तो ये था अपना मध्य प्रदेश, ठीक है। और राज्य अगर जिला स्तर पर बात करेंगे तो राजगढ़ ये रिपोर्ट लेकर आया था, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, राजगढ़ जिला, है ना। जिला स्तर पर मानव विकास रिपोर्ट पहली बार कौन लाया था? राजगढ़ जिला लाया था, मध्य प्रदेश का।
मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री द्वारा विकसित किया गया था? मतलब किस अर्थशास्त्री ने वो तीन पैरामीटर बताए थे? जीवन प्रत्याशा, शिक्षा का स्तर और आय, है ना? तो ये बताए थे महबूब उल हक ने। ये कहाँ के थे भाई? ये पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे, ठीक है, जिन्होंने ये गणना बताई थी कि मानव विकास को इन इन आधारों पर मापा जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? उत्पादन में वृद्धि होती है तब होती है मुद्रास्फीति। या मुद्रास्फीति का मतलब महंगाई है भाई। उत्पादन में वृद्धि होगी तो बढ़ेगी, उत्पादन में हानि होगी तो बढ़ती है, उत्पादों की आपूर्ति बढ़ने से बढ़ती है, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि होने से बढ़ती है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा डी। देखिए मुद्रा पूर्ति, जब सरकार द्वारा सभी की इनकम बढ़ा दी जाएगी, सभी को आसान किस्तों पर, आसान रेट्स पर क्या होगा, बैंक से लोन मिलेगा, तो लोगों की जेबों में क्या आएगा, पैसा आएगा। जब लोगों की जेबों में पैसा आएगा तो वो सामान ज़्यादा से ज़्यादा खरीदेंगे, तो उससे क्या होगी, मांग में मांग तो बढ़ेगी लेकिन आपूर्ति में क्या आने लगी, कमी आने लगी, और जिससे क्या बढ़ेगी, महंगाई बढ़ेगी। ओके, आई होप आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय रिजर्व बैंक का अकाउंटिंग ईयर, लेखा वर्ष, हिंदी में क्या कहेंगे इसे, लेखा वर्ष कब से होता है, कब से प्रारंभ होता है? तो ये होता है आपका एक जुलाई से इकतीस जून तक, एक जुलाई से तीस जून तक। याद रखिएगा अकाउंटिंग ईयर या लेखा वर्ष आरबीआई का। और भारत सरकार का वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक भारत सरकार का होता है ये क्या, वित्तीय वर्ष, फाइनेंशियल ईयर। और आरबीआई का अकाउंटिंग ईयर एक जुलाई से तीस जून। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अर्थशास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? कौन है भाई अर्थशास्त्र के जनक? एडम स्मिथ हैं, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन से अर्थशास्त्री हैं? ये हैं एडम स्मिथ। इन्होंने ही बुक लिखी थी वेल्थ ऑफ नेशन। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। टेलीग्राम चैनल है study with neelam नाम से, इस पर अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत की पहली औद्योगिक नीति कब लाई गई थी? भारत में पहली बार औद्योगिक नीति कब लाई गई थी? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है, ध्यान रखिएगा। 1948 में पहली बार औद्योगिक नीति लाई गई थी। भारत का वह राज्य जिसने सबसे पहले वेट, वैल्यू एडेड टैक्स लागू किया था, ये था आपका हरियाणा। कब लागू किया था हरियाणा ने? 1 अप्रैल 2004 को। पहली बार वैल्यू एडेड टेस्ट टैक्स लागू करने वाला राज्य कौन सा था? हरियाणा, 1 अप्रैल 2004 को।
एलआईसी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1956 में। कब हुई थी एलआईसी की स्थापना? 1956 में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देश का पहला न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लाया गया था? मतलब फैक्ट्रियों में काम करने वाले जो मजदूर हैं उन्हें न्यूनतम मजदूरी मिले, इसके लिए अधिनियम पहली बार कब लाया गया था? 1948 में ही लाया गया था। ओके, क्लियर है फ्रेंड्स। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फेडरल रिजर्व बैंक किस देश का केंद्रीय बैंक है? ये है आपका यूएसए का सेंट्रल बैंक। जब यूएसए का ये सेंट्रल बैंक अपने रेट्स में repo rates, reserve repo rates इनमें परिवर्तन करता है तो पूरे विश्व के शेयर बाजारों में गिरावट या उछाल की स्थिति देखी जाती है। इसलिए आप लोगों को ये ध्यान में रखना है, फेडरल रिजर्व बैंक। द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा आप इन्हें। जे चेलैया समिति का गठन किस क्षेत्र में सुधार के लिए किया गया था? जे चेलैया समिति का गठन किया गया था कर क्षेत्र में सुधार के लिए, करों में सुधार के लिए। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हमारे पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन की तरफ। वर्तमान में चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशें चल रही हैं। इसके अध्यक्ष why we Reddy हैं। कौन है भाई? Y V Reddy. Y V Reddy. कब से है ये? 2015 से 2020 तक चलेंगी इनकी सिफारिशें। अब जो अगला वित्त आयोग है हमारा पंद्रहवां वित्त आयोग, इसकी सिफारिशें 1 अप्रैल 2020 से प्रारंभ हो चुकी हैं और कब तक चलेंगी? 2025 तक। पाँच वर्षों का होता है वित्तीय वर्ष का कार्यकाल। ठीक है, संविधान के किस अनुच्छेद में? 280 आर्टिकल में दिया गया है आपका वित्त आयोग। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी थे। चलिए, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है भाई? ये है जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। विश्व बैंक की, इस वर्ल्ड बैंक की, सॉरी, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? 1995 में। क्लियर है? भारत में पहली बार इनकम टैक्स जेम्स विल्सन द्वारा लगाया गया था, जिससे अठारह सौ सत्तावन के नुकसान की भरपाई कर सके। जेम्स विलियन का ये उद्देश्य था पहली बार आयकर लगाने का। भारत के संविधान में बजट को क्या कहा जाता है? वार्षिक वित्तीय विवरण। बजट फ्रांसीसी भाषा का शब्द है, इसे मीडिया और के वजह से लागू कर दिया गया, मतलब बोलचाल की भाषा में बजट बोलने लगे, वरना भारतीय संविधान में क्या नाम दिया गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण।
एक सौ पंद्रहवा आर्टिकल है ये, इसे याद रखिएगा आप लोग बजट के लिए। भारतीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? शिमला में है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में है। भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय 1960 में पंतनगर उत्तराखंड में स्थापित किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिएगा इसे। भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र स्पेशल इकोनॉमिक जोन की नीति कब आई थी? सन 2000 में आई थी ये, ठीक है, सन 2000 में आई थी। देश में सर्वाधिक नमक उत्पादन किस राज्य में होता है? गुजरात राज्य द्वारा किया जाता है। देश की मौद्रिक नीति कौन लेकर आता है? आरबीआई लेकर आता है और आरबीआई मौद्रिक नीति को लागू करता है। कॉफी बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु, कर्नाटक में है। चाय बोर्ड का मुख्यालय कलकत्ता, पश्चिम बंगाल में है। ये सभी क्वेश्चन आते हैं संस्थानों से जुड़े हुए, तो आप इन इन क्वेश्चनों को लाइटली मत लीजिएगा। इस वीडियो को दो से तीन बार देखिएगा, आपको सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय गुंटूर, आंध्र प्रदेश में है। तंबाकू शोध संस्थान राजमुंदरी, आंध्र प्रदेश में है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। ये था फ्रेंड्स हमारा आज का भारतीय अर्थव्यवस्था का पार्ट एट। आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए।